नमस्कार स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग? आप सबका एक बार फिर से स्वागत है BYJU'S exam prep IAS Hindi के यूट्यूब चैनल पर। आज यानी कि 2 मार्च Supreme Court ने ऐतिहासिक फैसला देते हुए हमारे Chief Election Commissioner की नियुक्ति पर एक पैनल का गठन किया है, एक समिति बनाई है। जब से निर्वाचन आयोग की स्थापना हुई है भारत में, तब से लेकर आज तक हमेशा से जो संसद है, यानी कि संसद के अंदर जिसकी सरकार है, उसके पास पूरी पावर होती थी Chief Election Commissioner और अदर Election Commissioners को नियुक्ति करने की। बट आज अपने लैंडमार्क डिसीजन में, एक माइलस्टोन रूलिंग में Supreme Court ने यह बता दिया है कि अब से लेकर Chief Election Commissioner की नियुक्ति के लिए एक पैनल का गठन किया जाएगा। एक एक चीज बहुत बारीक से बताऊंगा, साधारण शब्दों में बताऊंगा, पूरा वीडियो देखिएगा, सारा टॉपिक समझ में आ जाएगा। सत्र को शुरू करने से पहले आपके लिए एक महत्वपूर्ण सूचना, आप सभी के लिए BYJU'S एग्जाम प्रेप एप्लीकेशन पर एक वर्कशॉप निशुल्क आयोजित करी जा रही है। इस वर्कशॉप का जो विषय है वो रहेगा सिविल सर्विसेज एग्जामिनेशन का पाठ्यक्रम, यानी कि इसके सिलेबस के ऊपर एक विस्तृत एनालिसिस करा जाएगा, तो इसको देखना बिल्कुल मत भूलिएगा। डेट याद रखिए 5 मार्च सुबह 11 बजे BYJU'S एग्जाम प्रेप ऐप में यह वर्कशॉप ऑर्गेनाइज कराई जाएगी। इसके लिए आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में रजिस्ट्रेशन का लिंक मिलेगा, उस लिंक पे जाके अपने आप को तुरंत रजिस्टर करें। देखिए, Supreme Court के अंदर जो कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच थी उसमें 5 जजेस की बेंच ने, जिसके हेड थे के एम जोसेफ, इन्होंने साफ कह दिया है कि अब से लेकर जो Chief Election Commissioner होते हैं या जो अदर Election Commissioner होते हैं उनकी नियुक्ति करी जाएगी एक पैनल के माध्यम से, यानी कि एक कमेटी होगी। उस कमेटी में कौन-कौन होगा? उस कमेटी में होंगे सबसे पहले हमारे Prime Minister, दूसरे उस कमेटी में होंगे Leader of Opposition, और तीसरा उस कमेटी में जो मेंबर होंगे वो होंगे Chief Justice of India. अगर यहां पर Leader of Opposition नहीं होते हैं तो यहां पर जो भी सिंगल लार्जेस्ट ऑपोजिशन पार्टी होगी Lok Sabha के अंदर, तो उसके लीडर यहां पर नियुक्त करे जाएंगे। दी मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज आपको बता रहा हूं, यानी कि पहले ये जो समिति है, ठीक है, ये नाम सुझाएगी और ये नाम किसको देगी? ये देगी प्रेसिडेंट को। प्रेसिडेंट उसके बाद इन पदों के लिए नियुक्ति करेंगे। अब देखिए, यहां पर जो Supreme Court का judgment आया है, तो इस judgment से पहले की अगर बात करें कि भाई अभी तक जो नियुक्ति है वो कैसे होती थी, तो Chief Election Commissioner की बात कर लें या अदर Election Commissioner की बात कर लें, तो इनकी नियुक्ति प्रेसिडेंट के द्वारा करी जाती थी। हालांकि प्रेसिडेंट जो थे वो एडवाइस करते थे अपना मंत्रिपरिषद से, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर से, तो वो जो भी नाम इनको बताते थे ये उनकी नियुक्ति कर देते थे। अब आपको पता है लास्ट ईयर Supreme Court में एक पीआईएल फाइल करी गई थी और उसको देख रहे थे के एम जोसेफ जो वहां के न्यायाधीश हैं। इन्होंने यह भी कहा था कि जो अरुण गोयल की नियुक्ति हुई थी मुख्य चुनाव आयुक्त के रूप में, 24 घंटे भी नहीं लगे इनकी नियुक्ति का प्रोसीजर इतनी जल्दी कंप्लीट हो गया, एक लाइटनिंग स्पीड से इनकी नियुक्ति कर दी गई। तो कहीं ना कहीं अभी तक पूरी तरीके से कार्यपालिका के हाथ में इस चीज की पावर थी और इस चीज पे बहुत सारे प्रश्न चिन्ह भी उठ रहे थे, जिसको अब Supreme Court के इस judgment ने पूरी तरीके से शांत कर दिया है।
अब यहां पर मुद्दे की बात है, उस पर चर्चा करते हैं। अभी के लिए जो प्रेजेंट अपॉइंटमेंट प्रोसेस था वो मैंने आपको बताया कि किस तरीके से इनकी नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा होती थी, परंतु इनको कार्यपालिका से पूछना पड़ता था। थोड़ा सा चुनाव आयोग के बारे में जानते हैं तो एक चीज जानिएगा कि ये जो है वो स्थायी और स्वतंत्र जो एक बॉडी होती है इंडिया में, उसके रूप में इसको देखा जाता है। आर्टिकल 324 से लेकर 329 तक, यानी कि ये कौन से पार्ट में आएगा, पार्ट 15 में। तो इसमें आता है, इसमें साफ साफ लिखा हुआ है निर्वाचन, इलेक्शंस, ठीक है। तो पूरी तरीके से ये एक संवैधानिक निकाय हो जाता है। अगर इसका काम पूछा जाए, बेसिकली ये लोग काम क्या करते हैं, तो यहां पर बहुत इंपॉर्टेंट चीज बता रहा हूं, बड़े ध्यान से सुनिएगा। जो लोग पहली बार अभी पॉलिटी इन्होंने नहीं पढ़ी है या, या निर्वाचन आयोग के बारे में नहीं पढ़ा है, तो यहां सुन लो, सारी चीजें क्लियर हो जाएंगी। संसद की बात कर लें, जो राज्य का विधान मंडल होता है उसकी बात करें, प्रेसिडेंट और वाइस प्रेसिडेंट, इन सबके इलेक्शंस की जिम्मेदारी किसके ऊपर होती है, हमारे निर्वाचन आयोग के ऊपर। अगर इसकी संरचना की बात करेंगे ना, तो संरचना में कौन-कौन आता है, यहां पर एक चीफ इलेक्शन कमीशन कमिश्नर आते हैं और इनके साथ-साथ अन्य Election Commissioner भी आते हैं, ठीक है। तो अब क्या ये हमेशा से इतने ही रहे हैं, यानी कि वन प्लस, अगर आज की डेट में आप पूछेंगे तो वन प्लस टू है, तो क्या हमेशा से ये बहुसदस्यीय रहा है? नहीं, 1950 से लेकर 1989 तक ये सिंगल मेंबर बॉडी थी, यानी कि केवल एक Chief Election Commissioner थे, यहां पर अन्य सदस्य का कोई ऑप्शन नहीं था। 1989 में आपको पता है इकसठवां संविधान संशोधन आता है और उसके माध्यम से, अच्छा 89 तक जो वोट डालने की एज थी वो थी 21 वर्ष मिनिमम। 89 के बाद जो ये एज है वो 18 कर दी गई। तो अब 3 साल का जो ये गैप था ना, इसमें बहुत सारे वोटर्स जो है वो बढ़ चुके होंगे, तो अब Election Commissioner का जो काम है वो भी इंक्रीज होगा। तो यहां पर इस चीज को बढ़ा के मल्टी मेंबर यानी कि बहुसदस्यीय निकाय के रूप में कर दिया गया था। और ये बहुसदस्यीय निकाय जो था वो ज्यादा दिन तक नहीं चला, वो केवल एक वर्ष तक चला और फिर 1990 में 1993 तक फिर से सिंगल मेंबर बॉडी कर दिया गया। परंतु 1993 से आज की डेट की अगर बात करेंगे तो मल्टी मेंबर बॉडी है, यानी कि बहुसदस्यीय निकाय है। अभी के लिए प्रेजेंट में एक मुख्य चुनाव आयुक्त है और दो अन्य चुनाव आयुक्त हैं, यानी कि टोटल यहां पर मेंबर्स कितने हैं, 3। अगर इनके कार्यकाल की बात करें तो 6 वर्ष या 65 वर्ष की जो उम्र होती है वो इनकी हो जाएगी, दोनों में से जो पहले हो जाएगा वो यहां पर माना जाएगा। यहां पर इनको किस तरीके से इनका रिमूवल करा जा सकता है, तो सबसे पहला तो तरीका होता है कि भाई स्वेच्छा से ये क्या कर सकते हैं, अपना जो त्यागपत्र है वो दे सकते हैं, या तो इनका जो कार्यकाल है जो मैंने आपको बताया, या तो 6 इयर्स या 65 इयर्स जो एज है वो कंप्लीट, इनमें से जो भी पहले हो जाए। इसके अलावा मान लीजिए इनका कार्यकाल नहीं कंप्लीट हो रहा है तो भी यहां पर संसद के पास पावर है कि इनको हटाया जा सकता है इनके पद से, परंतु इनके पद से उन्हीं शर्तों के द्वारा हटाया जा सकता है जैसे जो सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को हटाया जाता है। इसी प्रक्रिया को यहां पे फॉलो करते हैं। अगर इनकी पावर्स की बात करोगे ना तो ध्यान से सुनना, जो Chief Election Commissioner होते हैं या जो अन्य Election Commissioner होते हैं, ये इन दोनों की पावर्स जो होती है वो सेम होती है। इनकी जो सैलरी होती है या जो इनके अलाउंसेस वगैरह होते हैं, भत्ते होते हैं, वो भी सब सेम होते हैं। और ये किसके बराबर होते हैं? ये होते हैं Supreme Court के जजेस के बराबर। इस चीज को भी ध्यान रखिएगा। इनकी पावर्स में किसी भी टाइप का जो अलाभकारी परिवर्तन होता है ना, वो नहीं करा जा सकता। बट यहां पर ना कुछ प्रॉब्लम्स आ रही थी। वो क्या प्रॉब्लम्स थी आपको पता है, हम लोगों ने द हिंदू के विश्लेषण में भी चर्चा करी थी कि यहां पर पहली चीज तो इनकी क्वालिफिकेशन जो है, इनकी क्या योग्यता होनी है, ये डिसाइड ही नहीं है हमारे संविधान के अंतर्गत। रिटायरमेंट के बाद क्या ये लोग अन्य गवर्नमेंट जॉब कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं, तो वहां पर ऐसा कुछ मेंशन नहीं है कि नहीं कर सकते हैं। तो यहां पर यह भी प्रश्न चिन्ह उठता है कि ऐसा ना हो ये अपना हर निर्णय सरकार के पक्ष में लेते हो, ताकि इनको कहीं ना कहीं एक लालच है कि रिटायरमेंट के बाद हमें कोई और पद किसी सरकारी डिपार्टमेंट में मिल जाएगा। अब अगर कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस के बारे में देखें तो 324 में साफ साफ लिखा हुआ है कि चुनाव का अधीक्षण, निर्देशन और नियंत्रण चुनाव आयोग में निहित होगा। इसी 324 के क्लॉज 2 में यानी कि उपखंड 2 में लिखा हुआ है कि एक नियम बनाया जाएगा और नियम बनाएगा कौन, ये पार्लियामेंट बनाएगी। और उसी नियम के अकॉर्डिंग ये जो चीफ इलेक्शन कमीशन कमिश्नर होते हैं इनकी नियुक्ति यानी कि अपॉइंटमेंट करा जाएगा। परंतु आज तक पार्लियामेंट ने ऐसा कोई भी नियम नहीं बनाया। तो यहां पर संसद में जिसकी भी सरकार रहती है वो अपने अकॉर्डिंग यहां पर Chief Election Commissioner का नाम प्रेसिडेंट को सुझाते हैं और वो यहां पर इनको अपॉइंट करते हैं। तो यहां पर Supreme Court का बहुत पहले से ही सरकार से यह कहना था कि आप कोलोजियम जैसी कोई बॉडी बनाइए या फिर कोई भी कमिटी ऐसी बनाइए जो इनके अपॉइंटमेंट को डिसाइड करे। अब देखिए वही चीज आ जाएगी कि जब विधायिका और जो कार्यपालिका होते हैं ये लोग जब अपना काम ठीक से नहीं करते हैं तो उस केस में हमारा जो ज्यूडिशरी यानी कि न्यायपालिका है उसको आगे आना पड़ता है और उसको नियम और कानून बनाने पड़ते हैं। जो यहां पर के एम जोसेफ की मैं बात कर रहा था, इन्होंने बहुत समय पहले, आप लास्ट ईयर भी न्यूज सुने, सुनी होगी आपने, उन्होंने बोला था कि देखिए जो Chief Election Commissioner होते हैं, ठीक है, इनका जो टेन्योर है, पहले तो इन्होंने जो इलेक्शन कमीशन है इसकी बहुत ज्यादा तारीफ करी कि भैया इंडिया लेवल पे बात करें या इंटरनेशनल लेवल पे बात करें तो बहुत सारे देशों के मेंबर्स को यहां पर ट्रेनिंग देता है Election Commission जो है यहाँ का, कि वो अपने देश में किस तरीके से इलेक्शन करा सकते हैं, इतनी बड़ी आबादी को इंटीग्रेट करके इलेक्शन कराना, तो ये एक बहुत बड़ा अपने आप में टास्क होता है जिसको सक्सेसफुली हमारा इलेक्शन कमीशन जो है वो पूरा करता आया है। परंतु कुछ ना कुछ की यहाँ पर फ्लॉज हैं। जैसे उन्होंने बताया गया कि बहुत समय अगर आप 1950 से 60s की बात करोगे तो यहाँ पर जो Election Commissioner होते थे वो अपना पूरा टेन्योर जो है वो एंजॉय करते थे, यानी कि 6 वर्ष हो गया या 65 वर्ष हो गया, इसको एंजॉय करते थे। मगर अब देखा जाता है कि यहाँ पर Chief Election Commissioner की नियुक्ति होती है तिरसठ वर्ष की उम्र में, चौंसठ वर्ष की उम्र में, तो उनको कार्यकाल ही उनका एक वर्ष या एक वर्ष से कम का भी कार्यकाल किसी किसी कमिश्नर को देखने को मिला है। तो जब इतना कम कार्यकाल होगा तो वो इलेक्शन कमीशन के अंदर जो भी कमियां हैं या भारत में जो भी चुनाव सुधार की बात करते हैं तो उस पर काम ही नहीं कर पाएंगे। उनको जब तक उसकी कार्यप्रणाली समझने में टाइम लगेगा तब तक वो रिटायर हो चुके होंगे। और कहीं ना कहीं चूंकि इनकी नियुक्ति का कोई प्रोसेस संसद ने डिसाइड नहीं करा है तो सारी पावर एग्जीक्यूटिव के हाथ में दे रखी है, तो ये हो सकता है कि किसी पर्सनल लालच की वजह से उसी सरकार के पक्ष में ही हर निर्णय दें, ताकि पोस्ट रिटायरमेंट पर इनको कोई अच्छी सी और कोई अदर पोस्ट मिल सके। तो ये जो ब्लेम करा जाता था इलेक्शन कमीशन के ऊपर, इसका क्या सॉल्यूशन निकाला जाए, इस पे हमेशा से चर्चा होती थी। तो एक तरीके से बात करी जाए तो यहाँ पर इलेक्शन कमीशन के जो मेंबर्स थे उनको एक प्रॉपर फ्रीडम चाहिए। अब फ्रीडम वो कार्यकाल से भी होनी चाहिए, और दूसरा कि एक नियुक्ति अगर किसी पैनल से होगी ना तो उनको ये डर नहीं होगा कि भाई यहां पर जो पैनल है उसमें ऑपोजिशन का व्यक्ति भी है, Chief Justice of India भी है और कार्यपालिका का भी सदस्य बैठ रहा है यहाँ पे। कम से कम वो निर्णय जो है वो स्वच्छंद होके ले सकते हैं, न्यूट्रल होके ले सकते हैं। पोस्ट रिटायरमेंट बेनिफिट की जो बात होती है उसकी कोई टेंशन नहीं होगी। जो भी इलेक्शन कमीशन में ये सुधार लाना चाहते हैं वो आराम से अपनी बात को रख पाएंगे, अपनी पावर को सही से यूज कर पाएंगे। तो उसी को ध्यान में रखते हुए यहाँ पे Supreme Court आगे आया और पांच जजेस की बेंच ने इस पैनल का गठन कर दिया। मैं एक बार फिर से आपको पैनल के सदस्यों के बारे में बता देता हूं, जिससे कि आपका रिवाइज भी हो जाएगा। तो सबसे पहले इसमें प्रधानमंत्री होंगे, Leader of Opposition होंगे और Chief Justice of India होंगे। अगर Leader of Opposition नहीं होते हैं तो यहां पर जो सिंगल लार्जेस्ट पार्टी ऑपोजिशन में होगी उसके लीडर यहां पर होंगे। तो इन तीन सदस्यों के द्वारा जो नाम सुझाया जाएगा वो प्रेसिडेंट को दिया जाएगा और प्रेसिडेंट उसको भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त या चुनाव आयुक्त के रूप में उनकी नियुक्ति करेंगे। कुछ अगर अदर रिफॉर्म्स के बारे में बात करें तो यहां पर देखिए, ये तो चीज मैंने आपको बता दी। इसके अलावा यह भी बोला गया है यहां पर कि जिस तरीके से Supreme Court, Lok Sabha, राज्यसभा, इन सबको नियम बनाने की पावर होती है ना, वैसे ही पावर किसको दी जाए, इलेक्शन कमीशन को भी दी जाए। इस इलेक्शन कमीशन का जो सचिवालय होगा, बड़े ध्यान से सुनिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट रिफॉर्म है। इसका सचिवालय भी क्या रहेगा, एकदम अलग करो, ठीक है, बिल्कुल अलग इसका सेक्रेटरीट जो है वो रहेगा। और इस पूरे सचिवालय के लिए जो बजट का एलोकेशन होगा ना वो भी आप अलग करिए। तो ये भी कुछ दो रिफॉर्म्स यहां पर Supreme Court के द्वारा बताए गए हैं। तो ये था इस पूरी Big News का सार जो मैंने आपको बताया Election Commissioner के बारे में, इलेक्शन कमीशन क्या होता है, Supreme Court का लेटेस्ट वर्डिक्ट क्या रहा। चलिए आज मैं आपसे दो प्रश्न पूछता हूं। सबसे पहला प्रश्न है जीरो बजट फार्मिंग क्या होती है, और दूसरा प्रश्न है फुट लूज उद्योग किन्हें कहते हैं, उदाहरण के साथ समझाइएगा। तो मैं उम्मीद करता हूं जो आज का सेशन है वो आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। कमेंट करके जरूर बताइएगा आज का सेशन आपको कैसा लगा, कमेंट करके क्वेश्चन के आंसर भी करिएगा। आपसे मुलाकात होगी Big News के अगले सेशन में एक नए बर्निंग टॉपिक के साथ। तब तक आप अपनी पढ़ाई करेंगे, स्वस्थ रहेंगे और सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट अपने माता-पिता का बहुत सारा ध्यान रखेंगे। आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद। जय हिंद।